हमस्कार दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि अगर आप इलेक्ट्रीक को बाइडिंग करते हैं तो पर कि कनेक्षन होती है जिसमें डुको से लगी होती है और आज हम आपको बताएंगे टुल स्विच की दो दो तरह की connection जो मुखी रूप से पचलित है और इसी साथ हम शुरुवात करने जा रहे हैं इलेक्ट्रिक वीडियो की सिंखला और यह शुरुवात वीडियो है तो चलिए इसके बाद हम एक से एक एलेक्ट्रिक की भी हम वीडियो निकालेंगे तो चलिए शुरुवात वीडियो है तो चलिए यह देखते हैं कि मानिक चलिए कि अगर आपको वाइरिंग करनी है और वाइरिंग में आपको टूवेक स्विच के connection करना है तो जैसे सीडियो पर अक्सर होता है कि एक फ्लोर पर आप स्विच आउन कर दिये दूसरे फ्लोर पर आपको परचलित है तो आप यह देख सकते हैं कि टूवे स्विच की एक पॉल पर फ्लोर फेज और दूसरे फेज पॉल पर न्यूटल है और बीच वाली जो है आपकी यह कमन है और बीच वाली कमन से आपकी जो लोड है यह बल्व इतियादी की लोड है वह एक शिरा दे द स्विच है तो इस तरह आपकी कनेक्शन करनी है होता क्या है दोनों कनेक्शन की मैं आपकी प्लस पॉइंट और मैनस पॉइंट दोनों बताऊंगा उसके दूसरे छोर पर भी यानि कि अगर यह टॉप है तो यह निच्चे वाले फ्लोर पर है तो यहां पर भी वैसे ही जगह के लिए जहां न्यूर्टेशर फैज सिफ एक ही जगह मौजुद है एक जगह मौजुद नहीं है यह कनेंक्स बिखाव के लिए अब इसका को अपरेटिंग सिस्टेम काम कासे करता है यहाँ पर यह यह जो पूल है यहां थे फेज यह connect है यहाँ पर याने कि बीच वाले पर तो इसे सिदे यहां पर फेज मिलेगी, और यहां पर से फिर फेज returning होती जाएगी, और यहां पर अगर उपर के तरफ कनेक्ट होगी तो यहां पर फेज मिलेगा जिससे बल्ब नहीं जलेगी और नीचे अगर इसको मिल जाता है नूटल तो यह बल्ब जलने लगेगी और ठीक इसके उल्टा अगर यहां पर अगर हमने नूटल किया है और यहां पर अगर हमने फेज कर दिया तो यह बल्ब देख सकते हैं कि यहां पर भी टू सीच लगी है तू यह स्वीच लगी है दोने तरफ यह मान चली कि फर्स फ्लॉर है यह सेकेंड फ्लॉर है तो यह फर्स फ्लॉर पर आप देख सकते हैं कि उपरी वाली एक पीन की जो वायर है सीधे सेकेंड फ्लॉर की एक एक पीन पर लग जा रही है तो इस तरह यह connection हो गया अब बीच वाराइप यहां पर हम फेज दे देते हैं जब कि इसके निगेटिव से यानि इसके कमन से हम उठाकर बल्ब में डालते हैं उसके दुसरे छोर को हम निगेटिव दे देते हैं तब होता क्या हो दोस्तो मान के चलिए कि यहां पर अगर हम इसे फेज दे देते हैं तो यह अगर डाउन में अगर रहती है तो यह बल्ब यहां पर फेज नहीं मिलेगी जब यहां पर उपर है तो इसको अगर हम डाउन में कर देंगे तो यह बल्ब बुझ जाएगी और यह जब हम अप्त में कर दें तो बल्ब जल जाएगी और यहां पर ठीक हम इसको डाउन कर देते हैं तो बल्ब बुजी हुई है और यहां पर जब हम इसको डाउन करेंगे इस बल्ब को तो यहां पर यह बल्ब जलने लगेगी तो इस तरह यह फंसन काम करती है यह दोस्तों उस जगह के लिए है जहां पर दोनों किनारे आपको फ आपको एक न्यूटल या फेज चाहिए यहां पर एक न्यूटल या एक फेज चाहिए तब यह काम करेगी दोस्तों तो यह इस तरह है यह इसकी माइनस पॉइंट है कि यहां पर आपको दोनुच छोर पर आपको न्यूटल फेज मिलनी चाहिए जब कि यहां पर एक छोर पर म से जबकि यह उसके अप्रिक्षा सेप्सियंट है वह कैसे दोस्तों मानिक चलिए कि यहां पर यह जो स्वीच है ऑन अफ करने वाले किसी कारण से खराब हो जाती है तूट जाती है तो सीधे फेज और न्यूटल सीधे डालेक्ट आपस में सौट कर जाएगी जिससे आपकी व निकुसान नहीं होगा तो इस तरह से यह एक सिप्सियंट वायरिंग होगी जबकि यह आपकी थोई सी डेंजरस है और यहां पर काम करने में भी आपको थोई सी डेंजरस लगेगी क्योंकि आप न्यूटल फेज दोनों है तो दोस्तों यह वीडियो से इतना ही फिर अगले वीडियो में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद